कैसे हैं आप लोग? I hope कि बिल्कुल घर जैसे हैं। नहीं है तो ऑर्डर डाल लीजिए, जीवन में छोटी बड़ी समस्या तो आती ही रहती है। आज के इस वीडियो में हम लोग बवाल मचाने वाले हैं। जैसा कि आपको पता है, हम लोग हिंदी व्याकरण का पहला भाग, हम लोग वर्ण विचार का पोस्टमार्टम बहुत अच्छे ढंग से किया हुआ है। आज के इस वीडियो में उसका ऑब्जेक्टिव भी बना दिए थे, सब्जेक्टिव भी पूरा बता दिए हुए थे, पूरा का पूरा लिंक डिस्क्रिप्शन में डालते रहे। अगर आप पहले वो नहीं देखे तो पहले दौड़ के जाइए और उसको देखिए, समझिए, फिर उसके बाद इसको देखिए, क्योंकि एक के बाद एक चीजों को जब कंटिन्यूअसली चीजों को देखते हैं ना, तो उसके बाद कंसेप्ट क्लियर होते जाता है भाई साहब। अदरवाइज आपकी मर्जी है भाई साहब, इसको देखना है देखिए, पीछे वाला को देखना है पीछे वाला को देखिए। लिंक मेरा काम है डिस्क्रिप्शन में देना, आपका काम है देखना नहीं देखना, ठीक है ना। तो चलिए बिना किसी समय गंवाए मिल के आगे बढ़ते हैं और मचाते हैं बवाल विद बहुत सारा सवाल। सबसे पहला आज का जो विषय होगा वो होगा शब्द विचार, क्योंकि हम जब वर्ण विचार पढ़ लिए हैं, जब हम वर्ण विचार पढ़ लिए हैं तो आज के इस सेशन में हम लोग किसका बात पढ़ने वाले, क्या पढ़ने वाले, हम लोग शब्द विचार के बारे में पढ़ने वाले कि शब्द विचार होता क्या है। आपको पहले बताए थे कि हिंदी व्याकरण का वह पहला भाग जिसके अंतर्गत हम वर्णों पर विचार करते हैं उसे हम वर्ण विचार कहते हैं। अब इस विषय में, इस वीडियो में हम लोग देखेंगे what is etymology, क्या होता है शब्द विचार। तो ये हिंदी व्याकरण का दूसरा भाग है, तो क्या बोलेंगे, हिंदी व्याकरण का वह दूसरा भाग जिसके अंतर्गत हम किस पर विचार करेंगे, क्योंकि शब्द विचार है इसलिए शब्दों पर विचार करेंगे, उसे ही हम क्या कहते हैं, शब्द विचार कहते हैं। बिल्कुल एकदम बवाल तरह है। अब कुछ ललन टॉप बात को समझिए, करा क्या, इसके अंतर्गत हम शब्दों के अर्थ, बनावट, प्रयोग के बारे में अध्ययन करेंगे। अब शब्द विचार के अंदर क्या क्या पढ़ेंगे हम लोग, क्या पढ़ेंगे, इसके शब्दों के बनावट, प्रयोग इत्यादि के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है ना। एक मिनट थोड़ा सा लाइन पर रुक जाइए। तो आइए अब हम लोग चीजों को देखते हैं फिर से, क्योंकि भाई साहब फोन आ गया हुआ था तो क्या कीजिएगा, मजबूरी है, उठाना ही पड़ेगा, ठीक है ना। तो हम इसके अंतर्गत क्या करेंगे, शब्द के अर्थ, बनावट, प्रयोग, इन सभी के बारे में अध्ययन करेंगे इस वीडियो में, ठीक है ना। ये बात समझिएगा। दूसरा करेंगे, दुनिया के सभी शब्दों को हम अलग अलग आधारों पर बांट सकते हैं। अब देखिए दुनिया में जितना भी चीज है ना उसको हम एक रूप में नहीं देख सकते, क्योंकि कुछ ऐसे शब्द हैं, कुछ ऐसे हैं जिनका गुण जो है, उनकी विशेषताएं एक दूसरे से अलग है। जब विशेषता अलग होगा एक दूसरे से, जब वो एक दूसरे से अलग होंगे तो जाहिर सी बात है उनका एक अलग अलग ग्रुप हो जाएगा, बात समझ नहीं। तो उनके गुण के आधार पर, उनके विशेषता के आधार पर, ठीक है ना, प्रयोग के आधार पर, बनावट के आधार पर, बात समझ नहीं, अर्थ के आधार पर, रचना के आधार पर, उत्पत्ति के आधार पर, इन सभी आधारों पर क्या किया गया, शब्द को अलग अलग ग्रुप में बांटा गया, बात समझ नहीं। तो बेसिकली आज की इस वीडियो में हम लोग ये इन सभी चीजों का अध्ययन करेंगे कि कैसे कैसे शब्द का क्या किया गया, बंटवारा किया गया। अतः हम लोग शब्द का परिभाषा से प्रारंभ करते हैं। तो चलिए ना शुरू करते हैं परिभाषा से। करें शब्द क्या है, तो वर्णों या ध्वनियों के सार्थक समूह को, एक वर्ड यूज किया, सार्थक समूह को हम लोग क्या कहते हैं, शब्द कहते हैं। बहुत आसान भाषा में समझ जाइए, ठीक है ना। कह रहा है क्या कि वर्णों या ध्वनियों के सार्थक समूह को शब्द कहते हैं। यहाँ यहाँ पर एक और बात लिखा है, यदि वर्णों का मेल सार्थक नहीं होगा तो वह शब्द निरर्थक बन जाएगा। कितना प्यारा बात है, एकदम लाजवाब बात है, दिल से लगने वाला बात है, बिल्कुल यहाँ पे लगेगा। देखिएगा आपको समझाएंगे तो कैसे चिपकेगा ये बात आपको, ठीक है ना। कह रहा है क्या कि वर्णों ध्वनियों के सार्थक समूह को, सार्थक का मतलब होता है जो अर्थ के साथ हो, बात समझ नहीं, जो अर्थ प्रकट करे। तो देखिए यहाँ पर हम लिखेंगे, यहाँ पर लिखते हैं हम क प्लस म प्लस ल, तो क्या लिख देंगे, कमल, क म ल, कमल। ठीक, आप कमल का मतलब समझ गए ना, एक प्रकार का फूल होता है। दूसरी अगर हम ऐसे लिख दे म प्लस ल प्लस क, ठीक है ना, तो क्या हो गया, देखिए वर्ण तो वही है बट इसको इधर उधर कर दिए तो मलक हो जाएगा, म ल अ क, बस समझ नहीं, मलक हो जाएगा। तो ये मलक का कोई अर्थ होता है क्या? कितने गुणा सोचेंगे, मलक मलक के चल रही है बाबू, अब ऐसे नहीं होगा भाई साहब, ऐसा नहीं माना जाएगा। ये मलक नाम का कोई चीज ही नहीं होता है, ठीक है ना। तो इसलिए आप यहाँ पर ये अर्थ प्रकट कर रहा है, नहीं प्रकट कर रहा है, मतलब इसका कोई अर्थ नहीं है। इसका मतलब ये हुआ कि यह निरर्थक शब्द है। कैसा शब्द है मेरे भाई? निरर्थक शब्द है। ऊपर वाला का अर्थ निकल रहा है तो ये सार्थक शब्द है, इसका मतलब ये शब्द होगा। तो यानी वर्णों या ध्वनियों का सार्थक समूह जिससे क्या हो, हमें अर्थ प्रकट हो, अर्थ मिले कोई ना कोई, उसे हम क्या कहेंगे, शब्द कहेंगे। बिल्कुल बवाल तरीका से समझ गए। आगे देखिएगा शब्द के प्रकार। शब्दों के प्रकार के बारे में जब हम पढ़ते हैं ना मेरे भाई, तो बहुत सारी चीजें ध्यान में रखना होता है। सबसे पहला तो किस आधार पे बांटा गया है, किस आधार पे बांटा गया, बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है। शब्दों को विभिन्न आधारों पर बांटा गया है, ठीक है ना। पहला अर्थ के आधार पर, दूसरा बनावट या रचना के आधार पर, तीसरा उत्पत्ति या उद्गम के आधार पर, चौथा रूपांतर या प्रयोग के आधार पर। बहुत इंपॉर्टेंट बात है। यहां पर आपको बनावट रचना ये तो दे देगा, बहुत अच्छी बात है। उत्पत्ति उद्गम उद्भव ऐसे भी दे देता है, बात समझ नहीं, तो ये थोड़ा सा आप दिमाग में रखेंगे। पहला बात, हम लोग भाई साहब नेटवर्क लग रहा है, प्रॉब्लम है, तो मेरा पिक्चर इधर उधर हो रहा होगा, ठीक है ना, तो बस एक बार दिल में लगा लेना मेरे पिक्चर को, उसके बाद तो हमेशा हम तुम्हारे दिल में ही रहेंगे, ठीक है ना। तो सो फोटो में मोबाइल में आ रहा है नहीं आ रहा है कोई फर्क नहीं है, बात समझ नहीं, बस एक बार यहाँ पे यहाँ पे रख लो, ऑल is well, बात समझ नहीं। चलो अब हम लोग चीजों को देखते हैं। पहला बात क्या हो रहा है, अर्थ के आधार पर अधर लिखा गया, आधार होगा भाई। देख भाई ये टाइपिंग करने में कभी कभी हो जाता है यार मिस्टेक, का आदमी है हम लोग, ठीक है ना, ऐसा तो नहीं कि मशीन है, ठीक है ना, एक बार जो सेट कर दिए वही होगा। तो सो आप समझ सकते हो। तो अर्थ के आधार पर हम शब्द को दो भाग में बांटते हैं। पहला सार्थक शब्द, यानी वैसा वैसा शब्द जो अर्थ प्रकट करता है, कोई ना कोई अर्थ दे, उसे हम सार्थक शब्द कहते हैं। यहाँ पर परिभाषा लिखा हुआ है, आप छाप सकते हैं बिल्कुल बेहिचक। तो इसका एग्जाम्पल क्या हो सकता है, जैसे देखिए हम बोलते हैं न म का नमक, ठीक है ना, तो नमक का नमक हो जाएगा। हम बोलते हैं चाय, तो चाय हो गया। हम बोलते हैं पानी, तो पानी हो गया। हम बोलते हैं रोटी, तो रोटी हो गया।
क्या मेरे भाई समझ आया कि नहीं? देखिए हम बोलते हैं नमक, तो आप कभी कभी मम्मी से सुनिए, आपको बोलती है अरे तंजो मार्केट से नमक उमक लेके आओ, नमक उमक, नमक उमक, नमक उमक। तो नमक तो शब्द है, और ओकरा साथे साथे जो ये फ्री में शब्द मिला है हमको प्यार से, ओमक लेके आओ, तो जाकर दुकानदार को कहिएगा ओमक दीजिए, तो दुकानदार कहेगा नहीं है, ठीक है, कहेगा कोई जिंदगी में सुना ही नहीं है ओमक शब्द, ठीक है ना। घुमाएगा कहेगा कि एने आओ एने आओ घूमे मैं, ठीक है ना, आए टुमक टुमक के चल रहे, ओमक शब्द मतलब ओमक नहीं है हमारा पास, ठीक है ना। अब देखिए एक कहता है कभी कभी दोस्त में भी सुने होंगे, चल ना यार कुछ चाय वाय पीते हैं, तो चल भाई तू चाय तो पी ले यार, वाई क्या होता है, वाई चाय, वाई वाई क्या होता है, वाई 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 तो कुछ होता नहीं है, चाय तो पियोगे उसके साथ साथ वाई क्या करोगे, वाई का, ठीक है ना, पॉकेट में रख के लाओगे क्या? नहीं, बस दिल में बैठाओ, ठीक है ना, याद रहेगा तुम्हें शब्द, ये अर्थ कहीं ना कहीं एक एक नंबर दिला देगा एग्जाम में। तो चाय तो शब्द है बट वाई कुछ नहीं है। पानी वानी, आप सुने होंगे पानी वानी, तो पानी तो शब्द है, पानी का अर्थ तो समझ आता है, वाणी का मतलब क्या होता है? देखो ये वाला वाणी का मतलब शब्द होता है, हम ये ये वाला न की बात कर रहे हैं, कोई अर्थ नहीं। हम कहते हैं रोटी ऐसी में लगाते हैं ओटी, रोटी उटी खाने का मन है तो रोटी उटी बनाओ से यार, बोलते थे कि नहीं बोलते? तो चल तो भाई रोटी तो ठीक है, बट ओकरा साथ जो ये फ्री में शब्द आ गया ओटी, ओटी क्या बनेगा? कभी मम्मी को बोलना है ओटी बनाओ मम्मी, ठीक है ना, ओट लगा देगी तेरा <laughs> बात समझ नहीं। तो तू क्या समझा भाई कि रोटी का मतलब तो समझ आ रहा है बट ओटी, तो ये जो फ्री में जो शब्द आ रहा है ना उसका कोई अर्थ नहीं है, तो इसका मतलब वो क्या हो गया, निरर्थक शब्द। तो वैसा शब्द जिसका कोई अर्थ नहीं निकलता है उसे हम निरर्थक शब्द कहते हैं। बिल्कुल समझ आ गया एकदम बवाल तरीका से, कोई दिक्कत नहीं। चलो आगे बढ़ते करेगा बनावट या रचना के आधार पर फिर अधर हो गया, आधार पर शब्दों के प्रकार, मतलब बनावट या रचना के आधार पर शब्दों के कितने भागों में बांटा गया है। सिंपल बात है, बनावट के मतलब क्या होता है कि जो छोटी छोटी रूपों से मिलकर बना हुआ है, ठीक है ना। तो जब बनावट की बात करेंगे तो जाहिर सी बात हम वहां तोड़ने की भी बात करेंगे। जब बनावट की बात करेंगे तो हम तोड़ने की भी बात करेंगे। क्यों तोड़ने की बात करेंगे? क्योंकि हम बनाने की बात ऑलरेडी कर रहे हैं। तो जहां संरचना होगा वहां विनाश भी होगा, बात समझ कि नहीं, वहां अपघटन भी होगा। तो बात वही है, जब हम कहें बनावट के आधार पर तो याद रखिएगा रूढ़ शब्द, रूढ़ का मतलब रूठ गया है, ठीक है ना। ओकरा को आप अगर इधर उधर कीजिएगा, उसको तोड़ फोड़ कीजिएगा तो कोई फायदा नहीं होगा, बात समझ कि नहीं। जैसे कल को अगर हम लोग तोड़े, कल प्लस ल, तो इसको क का अर्थ कोई नहीं निकाला, ल का अर्थ नहीं निकाला है। इसको मतलब पहले हम डिफिनेशन समझिए, क्या करें कि वैसा शब्द जिसका खंड या टुकड़ा करने पर उसका कोई भी खंड या टुकड़ा सार्थक नहीं हो, मतलब अर्थ प्रकट नहीं करता हो, उसे हम क्या कहेंगे? रूढ़ शब्द कहेंगे। मतलब मान लीजिए कोई शब्द है और उस शब्द को तोड़ेंगे तो वो शब्द खंड बन जाएगा ना, तो उसका कोई भी खंड जो है, कोई भी शब्द का टुकड़ा जो है अर्थ प्रकट नहीं करेगा, तो आप समझ जाइए रूढ़ शब्द है। जैसे मान लीजिए हम क को तोड़ दिए क और ल में तो कोई अर्थ निकला, फ को तोड़ेंगे फ और ल में कोई अर्थ निकला, उसी तरह ज को तोड़ देंगे ज और ल में, उसी तरह सा प्लस गर तो टूटेगा, इस कोई अर्थ निकल रहा है। विद, विद प्लस या तो ये विद्या, आ प्लस दी, आ प्लस दी, कोई अर्थ निकल रहा है इसका कोई भी टुकड़ा का नहीं अर्थ निकल रहा है। तो वैसा शब्द जिसका खंड या टुकड़ा करने पर उसके कोई भी खंड या टुकड़ा सार्थक नहीं हो, उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम लोग क्या कहते हैं? उसे हम रूढ़ शब्द कहते हैं। उसे हम क्या कहते हैं? रूढ़ शब्द कहते हैं। यहाँ डिफिनेशन लिखा हुआ है, बिल्कुल बवाल तरीके से छाप लीजिए और आप भी एग्जाम में जाकर बवाल मचा दीजिए, ठीक है ना। तो देखिए अधिकतर दो दो अक्षर वाला जो शब्द होगा ना, दो अक्षर वाला शब्द होगा वो रूढ़ शब्द आएगा, ठीक है। अगला यौगिक शब्द क्या होता है? देखो प्यार से समझना, बात समझे कि नहीं? प्यार से समझोगे एकदम बिल्कुल एकदम गर्दा उड़ा सकते हो चीजों को, ठीक है ना। बस यहाँ पर दिमाग को यहीं पे रखो, ठीक है ना, थोड़ी देर पढ़ लो फिर उसके बाद बात करने लगना उससे, ठीक है ना। आगे आ जाओ। वैसा शब्द जिसके खंड या टुकड़ा करने पर उसकी सभी खंड सार्थक हो, उसे हम यौगिक शब्द कहते हैं। कितना प्यार वाला बात है, ठीक है ना। क्या करें कि ऊपर वाला शब्द में हम टुकड़ा या खंड या टुकड़ा किए तो कोई अर्थ मतलब कोई खंड सार्थक नहीं निकला, लेकिन इस यौगिक शब्द में क्या हो गया, यौगिक शब्द में कि जब हम इसका खंड या टुकड़ा करते हैं तो इसका मतलब ये हो गया कि उसका सभी खंड या टुकड़ा क्या होगा, सार्थक होगा। जैसे अब तोड़ते हैं हम इसको, विद्या प्लस आलय, तो विद्या प्लस आलय। उसी तरह इसको तोड़ते हैं हिम प्लस आलय, हिम प्लस आलय। उसी तरह इसको तोड़ते हैं विद्या प्लस सागर। तो तो तोड़ता, विद्या का मतलब तो होता है ज्ञान, आलय का मतलब घर, हिम का मतलब बर्फ, आलय का मतलब घर, विद्या का मतलब ज्ञान, सागर का मतलब बहुत बड़ा ज्ञान का भंडार। यही तो तो तू समझ रहा है भाई कि जिसको हम तोड़े उसके सभी अर्थ, सभी खंड सार्थक हो, सभी खंड से अर्थ निकले हमें, तो वो यौगिक शब्द होगा, है ना। मजेदार बात, दिल में लगा कि नहीं लगा? अगर दिल में थोड़ा सा भी अगर लगा हो तो लाइक कर दो वीडियो को, ठीक है ना, और उससे भी अच्छा लगा हो तो शेयर भी कर देना दोस्तों के पास, ठीक है ना। चलो आगे, ये बिजनेस का बात था, अब हम लोग प्यार की बात बात करते हैं, ठीक है ना। योग रूढ़, <laughs> योग रूढ़ क्या है मेरे भाई? वैसा शब्द जो यौगिक ही होते हैं किंतु वो अपना एक अलग अर्थ प्रकट करते हैं। प्यार से समझियो, मजा आ जाएगा। क्या कर रहा है कि योग रूढ़ जो शब्द है ना यार, वो क्या हो रहा है कि वो यौगिक शब्द ही होता है, मतलब उसको भी तोड़ेंगे तो दोनों खंड उसके सार्थक होंगे, लेकिन वो अलग अर्थ अपना प्रकट करता है। इसका मतलब यह हो गया कि जब उस चीज को लिखिएगा तो कहीं और ध्यान भटका देगा। जैसे हम बोलते हैं, बात समझ लें, प्यार से देखिए, हम बोलते हैं यहाँ पर नीलकंठ, नीलकंठ, तुरंत आपके दिमाग में आएगा अच्छा शंकर जी, महाकाल, बात समझ नहीं। उसी तरह दशानन, रावण महाराज, लंबोदर गणेश जी, लक्ष्मी नारायण, तो नारायण क्या नारायण किनको कहते हैं हम लोग? श्री कृष्ण भगवान, वो तो अवतार थे, किनको बोलेंगे हम? नारायण किनको बोलेंगे मेरे भाई? <laughs> नारायण भाई साहब आप लक्ष्मी लक्ष्मी जी प्लस उनके जो बगल में देखिएगा रहते हैं नारायण, नारायण नारायण, जिसको हम लोग कहते हैं विष्णु भगवान, विष्णु भगवान भगवान। समझ आया कि नहीं आया? कुछ तो समझ तो आया होगा। तो जो अलग अर्थ प्रकट करता है उसको तोड़ेंगे तो अर्थ निकलेगा, लेकिन अलग अर्थ धार्मिक, मैक्सिमम आप ध्यान रखिए धार्मिक अर्थ प्रकट करेगा, लेकिन जरूरी नहीं है हमेशा ऐसा ही होगा। जैसे हम बोलेंगे राजकुमार, तो राजकुमार तो बोल दिए, लेकिन राजकुमार का अर्थ तो किसी व्यक्ति के बारे में बात कर रहे हैं, बात समझ कि नहीं, तो राजकुमार हो गया। तो ऐसा कुछ आएगा तो क्या हो जाएगा, योग रूढ़ शब्द हो जाएगा। हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा मेरे भाई? बिल्कुल हो जाएगा, एकदम गर्दा मचा सकते हो। आगे चल करेगा उत्पत्ति के आधार पर, उत्पत्ति के आधार पर शब्दों के प्रकार। अब उत्पत्ति के आधार पर हम चीजों को देखते हैं। उत्पत्ति का मतलब क्या हुआ है कि वो जो शब्द है वो खास रूप से किसी विशेष प्रकार के क्षेत्र में, बात समझे कि नहीं, किसी विशेष प्रकार के टेरिटरी, मतलब वहां के आ, किसी विशेष प्रकार के आप कह सकते हो देश, दुनिया, ठीक है ना, जगह जहां से उसकी उत्पत्ति हुई है, जहां से लोग बोलना प्रारंभ किए हैं, ठीक है ना, और उसका उपयोग अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग लोगों के जाने की वजह से होने लग गया हो, ठीक है ना। अब देखो चीजों को समझो। पहला बात कि तत्सम शब्द किसे कहते हैं, तो तत्सम आप तो प्यार से समझियो भाई, तत्सम यहां पर जब कह रहे हैं ना तो इसका तो मतलब ये हो गया कि वैसा शब्द जिसकी उत्पत्ति संस्कृत के शब्दों से हुआ हो, लेकिन वर्तमान समय में हम उसका प्रयोग सामान्य बोलचाल की भाषा में करते हूं, ठीक है ना, तो उसे हम क्या कहेंगे, तत्सम शब्द कहते हैं। वैसा शब्द जिसकी उत्पत्ति संस्कृत से हुआ हो, क्या हो रहा है, वैसा संस्कृत के वे सभी शब्द, यानी वही बात हुआ जिसकी उत्पत्ति संस्कृत से हुआ, संस्कृत के वे सभी शब्द पर, जिसका प्रयोग सामान्यतः हिंदी भाषा में किया जाता है और ठीक वही शब्द संस्कृत में भी विभक्ति चिन्हों के साथ प्रयोग किया जाता हो, उसे ही हम तत्सम शब्द कहते हैं। तो कितना ऑथेंटिक परिभाषा दिया गया कि संस्कृत के वे सभी शब्द जिसका प्रयोग सामान्यतः हिंदी में भी किया जाता हो और संस्कृत में ठीक वही शब्द विभक्ति चिन्ह के आधार पर, जैसे हम बोलते हैं अग्नि, अब अग्नि संस्कृत में भी अग्नि लिखा जाएगा, जल संस्कृत में भी जल, कर्पूर संस्कृत में भी कर्पूर, कुकुर कुकुर संस्कृत में भी, ग्राम संस्कृत में भी सेम टू सेम यही चीज लिखा जाएगा, ठीक है ना। तो इसका मतलब ये क्या हो गया, ये तत्सम शब्द हो गया। अच्छा, इसे पहचानने का एक प्यारा तरीका बताते हैं। तो तत्सम और तद्भव में, इसी का तद्भव, तद्भव का मतलब संस्कृत के बिगड़े हुए रूप को तद्भव कहते हैं, बात समझ नहीं, जो अपने आसानी के लिए अपने सामान्य बोलचाल की भाषा में अपने बोली के हिसाब से उसका मतलब हम प्रयोग करने लगे। जैसे हम बोलते हैं अग्नि, आ एक तरफ बोलते हैं आगी, आगी या आग बोलते हैं आग। जल का बोलते हैं पानी, कपूर का बोलते हैं कपूर, कुकुर का बोलते हैं कुत्ता, ग्राम का बोलते हैं गांव, कर्ण का बोलते हैं कर्ण या कान, <laughs> कान भी हो जाएगा ना। चंद्र का बोलते हैं चंद्रमा या चांद, या चांद, ठीक है ना, या चंदा मामा, चंदा मामा दूर के पुआ पकावे गुड़ के, हम खाए थाली में, बस हम लेकिन बउआ के दे दे प्याली में, प्याली गई टूट, बउआ गया रूठ। मत रूठ भाई, पहले इस चीज को समझ। क्या कर रहा तत्सम शब्द, तो तत्सम शब्द जो संस्कृत में प्रयोग हो रहा है और हिंदी में भी प्रयोग हो रहा है, दोनों सेम हो रहा है, तो देखने में थोड़ा तुमको स्टैंडर्ड लगेगा। अग्नि, अब तुम गांव में कहो जाके आंटी के घर, थोड़ा सा आंटी जी अग्नि जला दीजिए, आंटी बोलेगी बड़ी संस्कारी लड़का हो गया है। आप घर में जाकर मम्मी को बोलो, मम्मी थोड़ा सा जल लाओ, जल इतना संस्कारी कब से हो गया भाई तू, पानी बोल दे। कर्पूर, अब जाकर दुकानदार से बोलेगा कर्पूर दो, कहेगा कर्पूर, कर्पूर का होता है भाई, अब ओकरा से कहा कपूर दे, कहेगा अच्छा, तो सोच सोच बोलना है कि मेरा टेढ़ बतिया लगले कर्पूर दे, बात समझ नहीं, तो उसको समझ नहीं आया कि अच्छा ये बंदा संस्कृत पढ़ा हुआ है, विद्वान आदमी है, ठीक है ना, वो खुद विद्वान है अपने अपने दुनिया में, तो क्या तुमको मतलब बुद्धिमान या विद्वान समझेगा, ठीक है ना। ग्राम, गांव, तो जितना ये जो उल्टा पुल्टा वाला जो शब्द अपनी भाषा का जो शब्द देख रहे हो, ये तद्भव है, तद्भव है, ठीक है ना। जो स्टैंडर्ड देखने में लग गया, जिसका प्रयोग हम हमेशा नहीं करते हैं, वो हो गया आपका तत्सम। तो एग्जाम में देता है, अगर कहेगा मान लो कुत्ता, तो कुत्ता ज्यादा प्रयोग करते हो, कुकुर ज्यादा प्रयोग करते हो, तो बोलचाल की भाषा में कुत्ता ज्यादा प्रयोग करते हैं अपनी बोलचाल की भाषा में, इसलिए वो क्या हो जाएगा, तद्भव हो जाएगा। तत्सम ग्राम, कर्ण, चंद्र, ठीक है ना, ये चीज को समझो यार, प्यार से समझो। अगला बात तद्भव, तो बात वही तो हो गया, संस्कृत के बिगड़े हुए रूप को हम तद्भव कहते हैं। अभी आग का, अग्नि का हम आग देखें, यानी तद्भव का प्रयोग ज्यादातर लोग करते हैं। तद्भव शब्द का प्रयोग दुनिया में सबसे ज्यादा, दुनिया का मतलब नहीं, हम अपने बोलचाल की भाषा में अपने लिए बात कर रहे हैं, ज्यादा लोग करते हैं। पानी, कपूर, कुत्ता, गांव, चांद, कान, ये सब क्या है, बिगड़ा हुआ रूप है, उसी का, उसी शब्द से आया हुआ है। लेकिन अपने बोलचाल के लिए आसान मतलब बनाने के लिए हम क्या करती है, उसको उसका रूपरेखा बिगाड़ दिए, बात समझे कि नहीं, और बोलने लग गए। अब देखो देशज शब्द, तो वैसा शब्द जिसकी उत्पत्ति अपने ही देश में हुआ हो उसे हम देशज शब्द कहते हैं। माने वैसा शब्द जिसका प्रयोग हमारे पुरखों के द्वारा से बोला जा रहा है, ठीक है ना। लोटिया, जैसे दादाजी थे, थे बहू तो लोटिया लेके आओ, लोटिया में पानी लेके आओ, दादी लोटिया में पानी, डिबिया, ढिबड़ी, खुरपा, पगड़ी, कटोरा, हैं। तो ये शब्द क्या है? ये सब हमारे पुराने शब्द है जो हमारे दादा परदादा के द्वारा बोलते आया जा रहा है, तो उसे हम क्या बोलेंगे? देशज शब्द बोलेंगे। दूसरा विदेश शब्द। विदेश शब्द कहने का मतलब क्या हुआ? जब ये अंग्रेज लोग आए, बाहर से जो इन्वेडर सब आया, आतंकवादी मतलब आतंकवादी करें, बाहर से जो, जैसे आप देखेंगे कि मुस्लिम शासक बाहर से अरब देश, ठीक है ना, ये सभी अलग अलग देश, तुर्कों से अंग्रेज सब अलग अलग जब लोग आए हमारे देश में रहने लग गए, तो उन लोगों के भी कुछ शब्द हम लोग सीख लिए, ठीक है ना, और वो शब्द हम आज भी प्रयोग करते हैं जिसे विदेश शब्द का विदेश शब्द कहते हैं। इसका मतलब उस शब्द की उत्पत्ति हमारे अपने घर में नहीं, अपने देश में नहीं हुआ है, वो बाहर से लोग आए घूमने रहने, यहाँ शासन किए और उन्हीं का शब्द हम सीख लिए, तो उसे विदेशी शब्द कहेंगे। तो यहाँ परिभाषा क्या हो जाएगा? वैसा शब्द जिसकी उत्पत्ति विदेशों विदेशी भाषाओं से हुआ हो और हम अपनी भाषा में उसका प्रयोग करते हैं, उसे हम विदेश कहते हैं। जैसे हम बोलते हैं समझो हॉस्पिटल, डॉक्टर, ड्राइवर, मोबाइल, हमेशा बोलते हैं कि नहीं बोलते? तो ये सब शब्द हमारे शब्द नहीं है, ये सब शब्द भाई साहब ये बाहर के शब्द है। और वाकई ये सब शब्द के अलावा दूसरा कोई आप शब्द यूज नहीं कर सकते क्योंकि बहुत हार्ड हो जाता है वो चीज, ठीक है ना। अब देखिए अरबी में भी बहुत सारी शब्द आती है। अरबी भाषा में उम्र, जालिम, गरीब, ख्याल, जाहिल, तारीख, खबर, नतीजा, गुस्सा, जिस्म, जनाब, क्या जनाब क्या हाल है, तो अब तुम अरबी बोल दिया, कितना जालिम आदमी है रे तू, तो ऐसा अगर बोलता है तो भाई साहब वो समझ जाओ कि अरबी भाषा बोल रहा है, ठीक है ना। कितना जाहिल है तू, तेरे समझ नहीं आता भाई, उसको प्यार से पढ़, दिमाग लगा के पढ़, तो जाहिल हो गया, ठीक है ना। तारीख गवाह है, तो तारीख गवाह है, तारीख भाई साहब अरबी भाषा। कितना हम लोग डेली बोलचाल के भाषा में अलग अलग शब्दों का प्रयोग करते हैं, क्या होता है हमें वो चीजें समझ नहीं आती है कि किस भाषा का है, हमको लगता है अपना ही है, अपना नहीं है भाई, वो सब बाहर वाले लोगों का है। दूसरा विदेशज, अरे यार ये तो विदेशज पढ़ ही लिए यहाँ पर, देशज और विदेशज, फिर इधर भी विदेशज आ गया। अब देखो अरबी भाषा में तो आपने देख लिए ये विदेशज, बस वही बात है, यहाँ पर दो बार हो गया है। फारसी में क्या हो जाएगा? अफसोस, आराम, आदमी, उम्मीद, कबूतर, कमर, खून, जवान, दरबार, दोस्त, गरम, दुकान, जोड़, ये सब क्या है भाई साहब? ये सब फारसी है। तुर्की शब्द काबू, कालीन, कैंची, कुल्ली, चमचा, जाजिम, तोप, बहादुर, लाश, लफंगा, सौगात, ये सब क्या है? तुर्की शब्द है। तो I think कि तुम समझ गए मेरे भाई कि ये क्या है, विदेशज क्या होता है, देशज क्या होता है, ठीक है ना। तत्सम तद्भव, ये सारा बहुत अच्छे से समझ गए। अगला शब्द करें रूपांतर के आधार पर, कहने अरे यार रूपांतर का रूपांतर या प्रयोग के आधार पर शब्दों के प्रकार। कुछ ऐसे शब्द थे ना भाई मेरे भाई जिसका प्रयोग अलग अलग रूपों में हो जा सकता था, लिंग के आधार पर, कारक के आधार पर, वचन के आधार पर बदल जा रहा था।
तो इसका मतलब जो चीज बदल जाने वाला है तो उसका प्रयोग लोग अपने हिसाब से कर लेगा, बात समझे कि नहीं। तो जो बदल जाने वाला है उसका प्रयोग भी बदलेगा, इसलिए रूपांतर यानी प्रयोग के आधार पर क्या किया गया, दो शब्द, दो तरह के हम शब्द देखे। एक तो विकारी, जिसमें विकार उत्पन्न हो जाता है, यानी विकार उत्पन्न होने का मतलब जिसमें बदलाव उत्पन्न हो जाता है, जो बदल जाता है, अपने रूपों को बदल लेता है, तो उसे विकारी शब्द कहेंगे। यानी कहने का मतलब ऑफिशियली अगर कोई हम परिभाषा की बात करें तो ऐसा शब्द जो लिंग, कारक, वचन आदि के आधार पर परिवर्तित हो जाता है उसे हम विकारी शब्द कहते हैं। नॉर्मल शब्द है वो ऐसा शब्द जिसमें विकार उत्पन्न हो जाए यानी बदलाव उत्पन्न हो जाए उसे हम लोग विकारी शब्द कहते हैं। जैसे संज्ञा, अब संज्ञा में कहेंगे क्या, जैसे तू प्यार से समझ भाई, हम बोलेंगे लड़का, लड़का, तो ये लड़का जो है, ये लड़का, अब फिर बोलेंगे लड़को, लड़को, ठीक है ना, बोलेंगे लड़की, लड़की, अब बोलेंगे लड़कियां, लड़कियां। तो ये जब बोल रहे हैं तो इससे क्या पता चल रहा है कि वचन के आधार पर अलग अलग अर्थ निकल रहा है। यहाँ एक लड़का, यहाँ डबल लड़का, अधिक लड़का, एक लड़की, यहाँ पर बहुत सारी लड़कियां, बस समझ नहीं। तो ये अलग अलग आधार पर बदल रहा है ऐसा शब्द। अगर मान लो यहाँ पर बोलेंगे वह जा रहा है, जा रहा है, और फिर यहाँ बोलेंगे वह जा रही है, रही है, तो तू प्यार से समझ भाई, ये वह क्या है यहाँ पर, यहाँ पर यह वह पुल्लिंग है, यहाँ पर ये ये वह है, ये स्त्रीलिंग है। तो देख रहे हो ना, शब्द एक ही है बट वो अलग अलग जगह पर अलग अलग अर्थ बता रहा है, इसका मतलब उसका रूप बदल रहा है, तो इसीलिए हम उसको बोलेंगे विकारी शब्द, ठीक है ना। तो इसमें चार शब्द आएंगे। विकारी शब्द में कितने कितने तरह का शब्द आएंगे, चार तरह के। एक तो संज्ञा, सर्वनाम, दूसरा विशेषण और तीसरा क्रिया, ठीक है ना। तो चार शब्द, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया, चार को होगा विकारी शब्द। संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया, चार को होगा विकारी शब्द। संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया, चार को होगा विकारी शब्द, ठीक है ना। लगा ना यहाँ पे अच्छा से। चलो आगे चलो, आगे बढ़ते हैं हम लोग। करें विकारी शब्द। ये विकारी शब्द जो है ना, वैसा शब्द जो लिंग, कारक, वचन के आधार पर नहीं बदलता है, यानी अविकारी शब्द। अविकारी का मतलब क्या हो गया कि जिसमें विकार उत्पन्न होता ही नहीं है, चाहे वो लिंग हो, कारक हो, वचन, किसी के भी आधार पर ज्यों के त्यों रहेगा। जैसे हम तुम बताए, देखो इसमें इसमें भी चार को आ जाएगा, क्रिया विशेषण, संबंध बोधक अव्यय, ठीक है ना, दूसरा समुच्चय बोधक अव्यय और विस्मयादि बोधक अव्यय, जिसको हम लोग इंग्लिश में कहते हैं एडवर्ब, एडवर्ब, संबंध प्रीपोजिशन, प्रीपोजिशन, समुच्चय conjunction, C T I O N, conjunction और इंटरजेक्शन, इंटरजेक्शन, ठीक है ना। तो ये टोटल कितने हो गया, चार शब्द है। बात समझ रहे, जो लिंग वचन कारक के आधार पर नहीं बदलेगा। जैसे बात समझ, हम बोलते हैं वह बहुत तेज, वह बहुत तेज भाग रहा है। फिर यहां लिखेंगे वह बहुत तेज भाग रही है। तो देख भाई, यहां वह जो है पुल्लिंग है, यहां वह स्त्रीलिंग हो गया। यहां तेज जो है तेज भाग रहा है, ये क्या हो रहा है, स्त्रीलिंग में बदल गया, तेज भाग रही है या पुल्लिंग में बदल गया, ये स्त्रीलिंग में बदल गया। लेकिन बहुत दोनों जगह पर सेम लग गया, बहुत का कोई यहां पर चेंजिंग नहीं हो रहा है, दोनों में बहुत लगा हुआ है, कोई परिवर्तन आ रहा है नहीं, परिवर्तन आ रहा है। यहां रहा है लग गया, यहां रही है लग गया, सब में परिवर्तन आ रहा है, लेकिन बहुत ज्यों का त्यों है, इसे हम कहते हैं क्रिया विशेषण। बस समझ रहे। दूसरा बोलते हैं वह, अगर हम प्रीपोजिशन की बात करेंगे, तुम पहाड़ पर जा रहे हो, यहां पर फिर बोलेंगे तुम पहाड़ पर जा रही हो, तो ये जो पर है ये तो प्रीपोजिशन है, लेकिन पर पर कोई अर्थ में उसमें कोई चेंजिंग हुआ नहीं हुआ, बात समझ आया कि नहीं है। तो इसलिए हम लोग क्या करेंगे कि वैसे शब्द जिसमें कोई विकार उत्पन्न नहीं हो रहा है, यानी वैसा शब्द जो लिंग कारक वचन के आधार पर नहीं बदल रहा है, उसे हम अविकारी शब्द कहेंगे। ठीक है, अगला क्वेश्चन। अब कुछ लॉलीपॉप प्रश्न है, ठीक है ना, ये लॉलीपॉप प्रश्न का उत्तर समझेंगे और फिर उसके बाद जो है हम चीजों को अच्छे से समझेंगे, ठीक है ना, क्योंकि अब जो है आ, आगे हम क्या करेंगे, संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया, विशेषण, विस्मयादि बोधक, समुच्चय बोधक, संबंध बोधक, यही सब सब चीज को पढ़ेंगे एक एक करके, ठीक है ना। तो आइए पहले हम ललन टॉप क्वेश्चन का जवाब देखते हैं और फिर उसके बाद बवाल मचाते हैं। फिर इसके बाद सबसे पहले हम ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपको ला देंगे, ठीक है ना, शब्दों के आधार पर, शब्दों के प्रकार के जो आपसे मिला हुआ है, ठीक है ना। कह क्या वैसे यौगिक शब्द जो अपना अलग अर्थ प्रकट करता है उसे क्या कहेंगे। अब वही बात आ गया कि यौगिक शब्द होगा लेकिन अलग अर्थ प्रकट करेगा तो योग रूढ़ शब्द कहेंगे। क्या बोलेंगे, योग रूढ़ शब्द बोलेंगे। दूसरा, साइकिल किस प्रकार, तो साइकिल एक अंग्रेजी शब्द है, यानी उसके विदेशी शब्द कहेंगे, विदेशज शब्द कहेंगे। स्टेशन, ये भी विदेशज हो जाएगा, विदेशज शब्द हो जाएगा। करें विद्यार्थी किस प्रकार का शब्द है, विद्यार्थी किस प्रकार का शब्द है, विद्या प्लस अर्थी, बात समझ नहीं। तो विद्यार्थी किस प्रकार का शब्द हो जाएगा, ये आपका यौगिक शब्द हो जाएगा, यौगिक यौगिक शब्द हो जाएगा, हो जाएगा नहीं हो जाएगा। करें क्रिया किस प्रकार का शब्द है, तो क्रिया में विकार उत्पन्न होता है इसलिए विकारी शब्द होगा। चार को देखिए तो ना, संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया और विशेषण, ये विकारी होगा। दूसरा विस्मयादि बोधक अव्यय किस प्रकार का है, तो अव्यय यानी अविकारी शब्द, अविकारी। इसमें भी चार को देखे हुए थे, क्रिया विशेषण, विस्मयादि बोधक, संयोजक बोधक और समुच्चय बोधक अव्यय, ठीक है ना, ये हो गया। खाना किस प्रकार का शब्द है, तो खाना है कि प्यार से समझो, अगर हम कहते हैं खाना तो खा आ प्लस ना, दोनों को हम अलग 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 यहाँ पर, ये खाना किस तरह का शब्द है, खाना अगर किस तरह की, खाना किस तरह का शब्द अगर बोलेंगे हम लोग तो ये क्रिया हो जाएगा ना यार, विकारी शब्द हो जाएगा।
खाना क्या हो गया, क्रिया जब है तो वो विकारी शब्द हो जाएगा, बात समझे कि नहीं। दूसरा, हम लोग किस प्रकार का शब्द है, तो हम प्लस लोग, हम प्लस लोग, ठीक है ना। हम लोग किस तरह का शब्द हो जाएगा, तो ये भी योग रूप अति यौगिक शब्द हो जाएगा। यौगिक शब्द भी हो सकता है, ऑप्शन के हिसाब से ही बदल जाएगा। अगर यौगिक शब्द भी हो जाएगा, अगर यहाँ पर अगर देता विकारी या अविकारी तो ये विकारी शब्द होता है, क्योंकि ये सर्वनाम है तो सर्वनाम विकारी शब्द में आएगा। तो I hope कि इतना सारा जो प्यार से हम पढ़ाएं आपको समझ भी आया होगा, ठीक है ना। और अगर वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा दोस्तों के पास, ठीक है ना, और कमेंट जरूर कीजिएगा कैसा लगा आपको वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक बवाल टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।